हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखेंगे चैप्टर नंबर टू जो एट्थ क्लास की history का है, उसको आगे पढ़ेंगे, कंटिन्यू करेंगे। How trade led to battles. Trade कैसे बैटल में यानी कि युद्ध में तब्दील हो जाता है, व्यापार कैसे युद्ध में तब्दील हो जाता है। Through the eight early eighteenth century the conflict between the company and the Nawab of Bengal in in intensified. तो ये जब हम देखते हैं एटीन सेंचुरी में ये जो कन्फ्लिक्ट होता है बंगाल के नवाब में, वो थोड़ा सा शुरू ही होता है। After the death of Aurangzeb, जब औरंगज़ेब की डेथ हो जाती है, ये जो बंगाल के नवाब होते हैं वो अपने मतलब पावर और ऑटोनॉमी एग्जर्ट कर लेते हैं। As other as other regional power was the doing at that time. पहले वो सिर्फ रीजनल पावर ही था उसके पास, उसके औरंगज़ेब के बाद उन्होंने पूरे तरीके से वो उसके पर पाव, मतलब पावर चाहता था वो। Murshid Quli Khan was followed by the Alivardi Khan. तो जो मुर्शीद कुली खान था वो फॉलो किया फॉलो किया जा रहा था किसके द्वारा, ठीक है, Alivardi Khan. And then Sirajuddaula as the Nawab of Bengal. तो फिर क्या अली मुर्शिद कुली खान के बाद अलीवर्दी खान, फिर उसके बाद सिराजुद्दौला बंगाल के नवाब रहे। Each one of them were a strong ruler. ये तीनों स्ट्रॉन्ग रूलर थे, अच्छे रूलर थे यानी कि। They refused to grant the company concession, demand larger tribute for the company's right to uh, right to trade, denied it any right to mint coins. तो क्या जी, इन्होंने कंपनी को जो कंसेशन दिया था औरंगज़ेब ने, उसको ये रिफ्यूज़ करते थे, उसको नहीं मानते थे और ये डिमांड कर रहे थे कंपनी को कि वो हमें ट्रिब्यूट दें, मगर वो डिनाई कर रहे थे। और वो जो फोर्टिफिकेशन, जो मतलब किलाबंदी है, वो भी एक्सटेंड बढ़ाती ही जा रही थी। Accusing the company of deceit, they claimed that the company was depriving the Bengal government of huge amount of revenue and undermining the authority of the Nawab. It was refusing to pay tax, writing disrespectful letter and trying to humiliate the Nawab and uh, his officials. तो क्या जी, तो इन्होंने किया क्या, तो ये रिफ्यूज़ कर रहे थे, वो टैक्स मांग रहे थे मगर ये दे नहीं रहे थे। तो फिर इन्होंने डिसरिस्पेक्टफुल लेटर्स लिखने शुरू कर दिए और ये ह्यूमिलेट करना शुरू कर दिया नवाब को और उसी के मंत्रियों को। The company on its part declare that the unjust demand of the local officials was ruin the trade of the company. तो ये उसके ये तो जो नवाब थे, यानी कि जो बंगाल के नवाब थे, वो बोल रहे थे ये जो इस इन इस तरीके का उनकी डिमांड्स हैं वो रुइन कर रही हैं, बिल्कुल ख़राब कर रही हैं कंपनी के ट्रेड को। And trade could flourish only if the duties was removed. तो ये इसी ये फ्लरिश हो सकता है, ट्रेड तभी फ्लरिश हो सकता है जो ट्रेड ड्यूटीज़ है उसको रिमूव्ड कर दिया जाए। It was also convinced that to expand trades, it has to enlarge the settlement by up village and rebuild its fort. तो उसके लिए हमें करना क्या होगा, तो विलेजेस को बाय अप करना होगा, रीबिल्ड फोर्ट को रीबिल्ड करना होगा। ये जो कॉन्फ्लिक्ट है ये कॉन्फ्रंटेशंस एंड फाइनली, तो यानी कि ये बढ़ता ही जाता है और फिर होती है लड़ाई, यानी कि कोई भी इनमें सुलह मशवरा नहीं होता तो फिर इनके बीच में लड़ाई होती है। कौन सी लड़ाई होती है? Battle of Plassey. तो प्लासी की लड़ाई होती है इनके अंदर। Battle of Plassay. When Alivardi Khan died in seventeen fifty six, जब अलवर्दी खान, यानी कि ये शुरू कब से चल रहा है, हमने देखा था ना, ये मुर्शिद कुली खान से ही चल रहा था। फिर उसके बाद ये अलवर्दी खान आ गए। जब अलवर्दी खान की भी डेथ हो जाती है फिर सेवनटीन फिफ्टी सिक्स में, उसके बाद आती है Sirajuddaula become the Nawab of Bengal. तो ये नवाब बनते हैं बंगाल के। The company was worried about his power and keen as a puppet ruler who would willingly give trade concession and other privileges. तो क्या ये कंपनी को चिंता थी भाई ये एक और नया वो आ गया, गवर्नर बन गया, नवाब बन गया है, और उनको तो वो ऐसा रूलर चाहते तो वो उनके हाथों की एक कठपुतली हो, जैसा वो चाहे वो वैसा ही करे और उनको ट्रेड में पूरी कंसेशन दे और ज़्यादा से ज़्यादा वो लाभ लें, है ना। So it tried through without success. It help one of the Sirajuddaula's rival become the Nawab. तो क्या जी ये कब हुआ, तो जब जे सिराजुद्दौला नवाब बनते हैं तब ये इनका थोड़ा सक्सेस होती है इस प्रोसेस में। In infuriated, Sirajuddaula asked the company to stop uh, med, uh, meddling in the political affair of his domination, stop fortification and pay the revenue. तो क्या जी सिराजुद्दौला कंपनी को बोलते हैं कि आप जो ये पॉलिटिकल अफेयर्स हैं ये इसको में दखल अंदाजी नहीं आपने करनी, और क्या जी आपने ये जो फोर्टिफिकेशन है इसको भी आप नहीं करोगे, उसको बंद करोगे और रिवेन्यू पे करोगे। After negotiation failed, negotiation means बातचीत हुई उनमें, मगर बातचीत से कोई भी हल नहीं निकलता। The Nawab march with, तो जो नवाब है सिराजुद्दौला है वो थर्टी थाउजेंड सोल्जर के साथ इंडियन फैक्ट्री जो कि कसीम बाजार में थी उसको उस पर मतलब अटैक कर देती है। कैप्चर the company official, तो जो कंपनी के ऑफिसर्स होते हैं उनको वो पकड़ लेती है और उनको वेयर हाउस में लॉक्ड कर दिया जाता है। और जो इंग्लिश मैन होते हैं उनको डिसआर्म्ड यानी कि उनके हथियार ले लिए जाते हैं और उनको ब्लॉकेड शिप्स में, इंग्लिश शिप में ब्लॉकेड कर दिया जाता है। Then he march to Calcutta, तो फिर उसके बाद वो कैलकत्ता को मार्च करता है और establish control over the company fort दिया, तो वो कंपनी के फोर्ट पे वो कंट्रोल स्थापित करने की कोशिश करते हैं Sirajuddaula. On hearing the news of the fall of the Calcutta, company official in Madras sent force under the command of Robert Clive, reinforced by naval fleets. तो भाई ये न्यूज़ जब उसको पता चलती है कि कोलकाता में तो ये उन मतलब हार गए हैं, कंपनी का जो ऑफिशियल है मद्रास मद्रास में, तो वो उनको भेजती है रॉबर्ट क्लाइव के कमांड के अंडर, ठीक है जी, जिस नेवल फोर्सेस को भेजती है। Prolonged negotiation with a Nawab followed, तो पहले वो उनमें भी नेगोशिएशन होती है, मगर होता क्या है, finally seventeen hundred fifty seven seventeen hundred fifty seven में जो रॉबर्ट क्लाइव है led to the company's army against Sirajuddaula at Plassey. तो रॉबर्ट क्लाइव हैं वो क्या करते हैं, कंपनी की तरफ से आर्मी को लेकर सिराजुद्दौला के साथ पलासी के मैदान में उतर जाते हैं। One of the main reason for for the defeat of the Nawab was that the force led by the Mir Jafar, one of the Sirajuddaula's commander commanders. तो क्या जी वो हार जाता है, सिराजुद्दौला हार जाता है। क्यों? क्योंकि वो उसका जो नवाब का एक मीर जाफिर था जो, ठीक है जी, नवाब था जो सिराजुद्दौला का कमांडर था मीर जाफिर, वो भी उनके साथ वो हो जाता है। नेवर फॉर the battle, तो वो कभी भी वो मतलब बैटल में नहीं आता, ठीक है, इसीलिए। Clive had managed to secure his support by promising to make him Nawab. तो जो रॉबर्ट क्लाइव वो बहुत चालाक थे ना अंग्रेज अंग्रेज, तो उन्होंने क्या किया, वो जो उसको ये प्रॉमिस किया कि अगर हम भाई तो वही सिराजुद्दौला हार गया तो तेरे को नवाब बना दिया जाएगा। तो उसने क्या किया, सिराजुद्दौला को हराने में उनकी मदद की। The battle of Plassey become famous, तो इसीलिए जो ये Battle of Plassay है ये बहुत ज़्यादा फेमस है। क्यों? Because it was the first major victory the company won in India, क्योंकि ये सबसे पहली जीत थी इंडिया में कंपनी की। ओके, फिर यही इसी अगर शायद ये वो हार जाते तो history में कुछ और ही होता। तो ये रॉबर्ट क्लाइव आप देख सकते हो, ये रॉबर्ट क्लाइव की पिक देख सकते हो आप। तो ये आगे ये पपेट का मतलब तो मैंने बताया ही था, यानी कि एक ऐसा टॉय होता है जिसको जिसको स्टिंग के साथ जैसा भी आप चाहो वैसे ही मूव करेंगे, यानी कि ये उस पर्सन के लिए यूज़ की जाती है टर्म जो दूसरे के कंट्रोल में होता है, यानी कि जैसा वो चाहता है वैसा ही वो करता है। तो आगे do you know how Plassey got its name? तो आपको पता है प्लासी का ये नाम कैसे पड़ा? Plassey is an Anglicized pronunciation of the Plassey and the place derived its name from the Palash tree. यहाँ पे पलाश ट्री होता था, एक पलाश नाम का एक ट्री होता था, known for beautiful and beautiful red flower, जिसके जो पलाश थे उसके ब्यूटीफुल फ्लावर्स थे, और यील्ड गुलाल, यानी कि उसकी गुलाली होती थी, पाउडर, और फेस्टिवल, होली के फेस्टिवल के लिए उसको यूज़ किया जाता था। तो जहाँ पे ये यानी कि पलाश के ट्रीज मिलते हैं उस जगह को पलासी बोलना जाने लगा। ओके, तो ऐसे बना पलासी का नेम। तो ये फिगर तीन में देख सक फाइव में देख सकते हो, the general court room, East India House, Leadenhall Street, ये देख सकते हो ऐसा रूम था। Okay, the court of the proprietors of East India Company had their meeting in the East India House on the Leadenhall Street in London. This is the picture of one of their meeting in progress. तो ये मीटिंग हो रही है उसकी ही एक पिक्चर है। इस टाइप के रूम में वो उनकी मीटिंग होती थी। ये सिराजुद्दौला हैं। ओके, सिराजुद्दौला बहुत इम्पॉर्टेंट है इनकी history में। Promise of riches, the, the, terri- the territorial ambition of the merchandise East India Company were viewed with the distrust and doubt in England. After the Battle of Plassey, Robert Clive wrote to a William Pitt, one of the principal secretary of state to the English monarch, on seventh January seventeen fifty-nine from Calcutta. तो कैलकाटा से जो रॉबर्ट क्लाइव हैं वो विलियम पिट को एक जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे स्टेट के, तो उनको ये एक लेटर लिखते हैं। उसमें क्या बोलते हैं, but so large a sovereignty may possible be an object too extensive for a merchandise company. I flattered myself that there will be a little or no difficulty in obtaining the absolute possession of this rich kingdom. Now I leave you to judge whether an income uh, yearly of a two million sterling with the possession of three provinces be an object deserving the public attention. यानी कि ये यानी कि बहुत पैसा कमा रहे थे यहाँ से, तो यानी कि रॉबर्ट क्लाइव बोल रहे हैं ये जो प्लासी की लड़ाई है ये हमने सही ही काम किया है, ये ऐसा बता रही हैं। द नवाब की कंप्लेन, ये देख सकते हो नवाब की कंप्लेन भी हमें ये सोर्स मिलता है। In seventeen thirty three the Nawab of Bengal said this about the English trader. जो इंग्लिश ट्रेडर के बारे में वो क्या लिखती हैं, क्या लिखवाती हैं। When they first came into the country they petition the then petition the then government in the humble manner for a liberty to purchase a spot of ground to build a factory house upon which was a not sooner granted but they built a strong fort. तो शुरू शुरू में वो इंडिया में आते हैं, गवर्नमेंट से अपील करते हैं कि वो एक थोड़ी छोटी सी फैक्ट्री बनानी चाहते हैं, मगर उन्होंने तो इतना बड़ा किला बना लिया जिसको इर्द गिर्द से घुमा लिया। It was a ditch which has a communication with the river and mounted a great number of guns Upon the wall. तो जाने के बहुत बड़ी बड़ी उन्होंने वॉल्स बना ली। They have engaged several merchants and other to go and take a protection under them and they collect revenue which amount। तो ये यानी कि आप अपने आप ही ये रेवेन्यू कलेक्ट करना इन्होंने शुरू की कर दिया, वो है एक लाख तक, ठीक है। They rob and plunder and carry great number of the king's subject of both sexes into slavery into their own country. यानी कि ये अपने जो यहाँ का सामान है वो अपने देश में लेके जा रहे हैं, ये बता रहे हैं। यानी कि जो किंग को बिलोंग करता है, यहाँ का वो बिलोंग करता है, वो धोखे से वहाँ पे लेके जा रहे हैं, ये कंप्लेन थी। तो ये हमने पढ़ लिया। तो प्लासी की लड़ाई में आप समझ गए होंगे किसकी जीत हुई, सिराजुद्दौला की हार हो गई और उसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी जीत गई थी। तो after the defeat at a Plassey Sirajuddaula was assassinate. तो सिराजुद्दौला को असैसिनेट, मर्डर कर दिया गया, मार दिया गया। मीर जाफर को बना दिया गया बंगाल का नवाब। The company was still unwilling to take over the responsible of administration. तो चाहे वो जीत गए थे मगर फिर भी वो ना इसका एडमिनिस्ट्रेशन और रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेना चाहते थे बंगाल की। Its primary objective was to expand of trade. वैसे तो उनका पहला जो कारण था वो चाहते थे एक्सपेंड करना अपना ट्रेड, व्यापार ही बढ़ाना चाहते थे वो तो सिर्फ। If the uh, if this could be done without a conquest through the help of the local ruler who was willing to grant privileges, then then territory need not be taken over directly. तो क्या जी, जाने कि उनको आ, सब मतलब उनके अंडर होगा, किंग्स के अंदर होगा, लोकल रूलर को को की माननी ही पड़ेगी विलेजर्स को, वो यानी कि सभी उनको प्रिविलेजेस वगैरह मिलने लग जाएंगे। यानी कि उनका मेन दिमाग में सिर्फ पैसा ही पैसा था सिर्फ। Okay, soon the company discovered that this was a rather difficult. तो जब ये इन्होंने देखा भाई ये तो डिफिकल्ट बात है, for even the puppet Nawabs were not well as was always as helpful as the company wanted them to be. तो ये जो पपेट बन चाहते थे ना, ऐसा नहीं था ये हमेशा ही उनके हाथों की कठपुतली इतना हेल्पफुल नहीं हो रहा था जितना वो चाहते थे। After all they had to maintain a basic appearance of dignity and a sovereignty if they wanted respect for their subject. तो क्या जी, क्योंकि ये डिग्निटी तो उस राजा को बनाकर रखनी ही पड़ती है अपने पावर को बनाए रखने के लिए, अपने रिस्पेक्ट के लिए ये अपीयरेंस तो उसको बनाकर रखनी ही पड़ती है, नहीं फिर राजा किस काम का वो। Okay, what could be company do. अब कंपनी क्या करेगी? When Mir Jafar protest, अब मीर जाफर ने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया। The company deposed him, तो कंपनी ने उसको डिपोज कर दिया, उसको गद्दी से उतार दिया और उन्होंने मीर कासिम को उसकी उसकी जगह पे प्लेस कर दिया। When Mir Qasim complain, जब मीर कासिम ने कंप्लेन की तो फिर उन्होंने उसको फिर लड़ाई हुई थी बक्सर की, इम्पॉर्टेंट है। फिर उसके बाद हुई बक्सर की लड़ाई। सबसे पहली लड़ाई कौन सी हुई थी? The first battle of sorry Plassey हुई थी। पलासी हुई थी जो सिराजुद्दौला और कंपनी के बीच, जिसमें सिराजुद्दौला हार गए थे। फिर उसके बाद उन्होंने मी मीर जाफिर को बना दिया था, मीर जाफिर को बना दिया था नवाब। तो फिर उसके बाद मीर जाफिर भी जब कंप्लेन करनी शुरू कर दी तो इन्होंने मीर कासिम को बना दिया। जब मीर कासिम ने भी कंप्लेन करनी शुरू कर दी तो इनके बीच में बैटल हुई जिसका नेम है battle of Buxar, driven out. तो Mir Jafar was a re install. तो फिर उसके बाद भाई मीर कासिम दोबारा से इंस्टॉल कर दिए, दोबारा से उनको इसकी गद्दी दे दी गई। The Nawab had to pay. तो अब नवाब को पहले क्या करते थे, कंपनी को पे करना पड़ता था, अब नवाब को पे करने होंगे पाँच लाख एक मंथ में कंपनी को। तो इससे ज़्यादा भी वो अगर वॉर चल रहे हैं तो उसको ज़रूरत पड़ सकती है। And meet the demands of the trade. तो ट्रेड से और जो जितने भी एक्सपेंसेस हैं उसके भी उन्होंने पूरे करने होते थे। It wanted more territory and a more revenue. ये वो जो कंपनी थी वो और ज़्यादा इलाके चाहती थी, और ज़्यादा रिवेन्यू चाहती थी, और ज़्यादा पैसे चाहती थी। By the time Mir Jafar died, जब मीर जाफर की सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी फाइव में डेथ हो जाती है, the mood of the company had change. तो उनका जो मूड है वो चेंज हो जाता है। Having failed to work with the puppet Nawab, क्योंकि वो नवाब के साथ वर्क करके खुश नहीं थे। क्लाइव डिक्लेयर, जो रॉबर्ट क्लाइव हैं वो डिक्लेयर करते हैं we must indeed become a Nawab ourselves. वो बोलते हैं हमें खुद ही नवाब बनना पड़ेगा भाई। ओके, फाइनली फाइनली क्या हुआ सेवनटीन सिक्सटी फाइव में the Mughal emperor appointed the company. तो जो मुगल एम्परर थे उन्होंने अपॉइंट किया कंपनी को Diwan of the provinces of Bengal. The Diwani allowed the company, तो दीवानी ने अलाउ कर दिया कंपनी को कि वो वास्ट रिवेन्यू को कलेक्ट कर सकते हैं बंगाल के इलाके से। This solved a major problem, जिससे बहुत बड़ी प्रॉब्लम सॉल्व होगी कंपनी की जो पहले वो फेस कर रहे थे। From the early eighteen century, तो अर्ली एटीन सेंचुरी में ये जो ट्रेड था इंडिया में वो एक्सपैंड होता गया। Okay, but it had to buy a most of the goods in India with gold and silver imported from Britain. तो ये जो इंडिया में ये उनको बाय करना पड़ता था, ये जो सामान है वो बाय करना पड़ता था, गुड्स बाय करना पड़ता था। किसके साथ वो बाय करते थे? वो गोल्ड और सिल्वर के साथ ब्रिटेन से इंपोर्ट किया जाता था, उसके साथ करते थे।
This was because at this time Britain has no goods to sell in India. तो उनके पास कोई सामान नहीं था ना इंडिया को बेचने के लिए, इसीलिए वो गोल्ड और सिल्वर के साथ ही ट्रेड किया करते थे इंडिया के साथ। The outflow of the gold from Britain slowly after the battle of Plassey. तो ये जो बैटल ऑफ प्लासी के बाद हुआ क्या, पहले तो जान के बहुत गोल्ड आता था इंडिया में, तो अब ये जो गोल्ड है ये कम होता गया। क्यों भाई, उनके हाथ में आ गई power. And entirely stopped after the assumption of the Diwani. तो ये बिल्कुल ही मतलब आना शुरू हो गया, खत आना बंद हो गया जब इनको दीवानी की अजम्पशन मिल गई। Now revenue from the India could a finance company expensive. जो रिवेन्यू मिलता था इनको इंडिया से, इंडिया के विलेजेस से, तो उनसे ही इनका सारी जो खर्चे हैं वो एक्सपेंसिव चलते थे। These revenue could be use to purchase cotton. तो इसी रिवेन्यू से वो कॉटन खरीद सकते हैं, ऐसे के टेक्सटाइल खरीद सकते हैं इंडिया से, और कंपनी के ट्रूप्स में वो मेंटेन कर सकते हैं, और cost and meet the cost of building the company fort and office at Kolkata. यानी कि इन पैसों से उनके सारे तुक्के चल रहे थे भाई, है ना। तो आगे हम ये जो कंपनीज कंपनी ऑफिशियल बिकम नवाब, ये भी पढ़ लेते हैं, है ना। What did it means by nawabs? Nawabs का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब ऑफ कोर्स ये होता है company acquired more power and authority. इसका मतलब ये है कि भी अब कंपनी नवाब बन गई थी, but it means something else. इसका थोड़ा सा मतलब और है। Each each company servant began to have vision of living like nawab. यानी कि हर एक जो कंपनी का मेंबर है उसको विजन ऐसी रखनी होगी जैसे नवाब की होती है, नवाब की होती है। After the Battle of Plassey, the actual Nawabs of the Bengal was faced to give land and vast sums of the money as a personal gift to a company official. तो हमने देखा था ना इन्होंने क्या किया था कि जो इन्होंने उल्टा ही चक्का घुमा दिया था कि वो जो पहले तो इनको टैक्स देना पड़ रहा था, ठीक है, पहले फिर इनके झगड़े हुए, टैक्स नहीं देना चाहते, तो तो धीरे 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 ये इस तरीके पे आ गए। ये इन्होंने उल्टा गिफ्ट देने शुरू कर दिए थे जो बंगाल के नवाब्स होते हैं, ओके, पर्सनल गिफ्ट चाहते थे ये इंडिया उनसे ऑफिसर्स थे। Robert Clive himself amassed a fortune in India. तो उन्होंने अपना फॉर्चून इसने मतलब किस्मत आजमाई इंडिया में। He had come to Madras. तो मद्रास में चेन्नई में आए थे इंग्लैंड से सेवनटीन फोर्टी थ्री, जब ये सिर्फ अट्ठारह साल के थे। सेवनटीन सिक्सटी सेवन में जब वो इंडिया को छोड़कर जाते हैं, his Indian Fortune worth, तो उसमें से इन्होंने four zero one one zero two इतने डॉलर कमा लिए थे, यानी कि चार लाख ए चार लाख चार लाख ग्यारह हज़ार दो ये डॉलर कमा ले गए थे वो थोड़े से समय में। Interestingly when he was appointed governor of Bengal, जब उनको गवर्नर बनाया गया बंगाल का सेवनटीन हंड्रेड सिक्सटी फोर में, he was asked to remove corruption in Bengal company administration. तो उनको बोला गया कि जो करप्शन फैल रहा है कंपनी में, एडमिनिस्ट्रेशन में, उसको रिमूव किया जाए। मगर हुआ क्या भाई, वाज हिमसेल्फ क्रॉस्ड एग्जामिन, मगर फिर भाई भाई उनको लगाया था, मगर सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी टू में ब्रिटिश पार्लियामेंट ने इसकी ही क्रॉस एग्जामिनेशन करने के लिए शुरू ऑर्डर दिए गए, which was suspicious for his vast wealth, जिससे मतलब ये पता लगाया जा सके भाई इसके पास इतना पैसा कहाँ से आ रहा है, इतनी ज़्यादा वेल्थ कहाँ से आ रही है। Although he was acquitted he committed suicide, चाहे वो एक्यूटेड होते हैं, बेनिर्दोष होते हैं, मगर फिर भी वो सुसाइड कर लेते हैं, एक्यूटेड होते हैं। ओके, और सेवनटीन हंड्रेड सेवेंटी फोर में वो अपन सुसाइड कर लेते हैं रॉबर्ट क्लाइव। रॉबर्ट क्लाइव की बहुत इंपॉर्टेंस है history में। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट हैं हमारे इस ब्रिटिश के बारे में जब हम पढ़ते हैं। However not all the company official succeed in making money like Clive. जितने पैसा क्लाइव ने कमाए इतने कंपनी के ऑफिशियल और नहीं कमा सके। Many died an early death in India due to disease and war, and it would not be right to regard all them as the corrupt and dishonest. तो बाकी जो मतलब ऑफिशियल थे, जहाँ तो वो इंडिया में बीमारी की वजह से, जब वॉर की वजह से मर गए, जा और चाहे वो करप्ट थे चाहे वो डिसऑनेस्ट थे। Many of them came from the humble background, बहुत से ऐसे भी थे अंग्रेज़ जो हम्बल बैकग्राउंड से थे, और अपर मोस्ट डिज़ायर उनकी थी अर्न एनफ इन इंडिया। वो बस सिर्फ क्या चाहते थे, इंडिया में आकर कमाना चाहते थे और ब्रिटेन में जाकर वापस वो कंफर्टेबल लाइफ व्यतीत करना चाहते थे, रहना चाहते थे। तो those who managed to return with the wealth fed flesh flashy lives and flaunted with the rich, they were called the nawabs. जो यानी कि दोबारा से भाई इतना पैसा कमाकर ब्रिटेन में जाता था, उस उन लोगों को नवाब्स बोला जाता था, nawabs. And Anglican version of the Indian word Nawab. तो नवाब का इन्होंने क्या बना लिया, नवाब्स, यानी कि ये नवाब्स हैं, यानी कि उनको नवाब्स बोला जाने लगा, जो ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रहे थे, यहाँ से लूट पाट करी ही भाई मेरे अकॉर्डिंग तो तो ये लूट पाट कर यानी कि कमा कर भी कह सकते हैं भाई, बहुत ने तो कमाया भी होगा ना, ऐसे भी नहीं हम बोल सकते। तो ये फिर वहाँ पे कंफर्टेबल लाइफ जीते थे, तो उनको बोला जाता था nawabs. They were often seen as a upstarts, तो इनको upstarts and the social climbers in the British society बोला जाता था।
And was a ridiculous और make fun of in a play and cartoon. तो कार्टून्स और प्लेज में इनका मजाक भी उड़ाया जाता था। चैप्टर बहुत लेंदी है तो इसको ना पार्ट्स में ही डिवाइड करेंगे, अच्छे से डिस्कस कर रहे हैं तो पार्ट्स तो बनेंगे ही, लेंदी वीडियोस में ना मज़ा नहीं आता। तो आगे company rule ex rule expand next chapter उसमें पार्ट में डिस्कस करेंगे। Thank you and God bless you.